पीम मोदी ने कॉंगो मामले पर सयुक्त राष्ट के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस से की बात का तुरंत हो कारवाई शांती मिशन के लिए भारत प्रतिबद अधीर अजन चौधरी ने राष्टपती मुर्मू को पत्र लिख कर मांगी माफी नमस्कार मैं अलीशा और आप देख रहे हैं न्यूस 24 मद्रप्रदेश 36 गड़ तो चलिए रुक करते हैं कुछ एहम खबरों का जैंपी कॉंग्रेस का मिशन 2023 शुरू कर दिया गया है मिशन 2023 में MP कॉंग्रेस जुट गई है तो 9 अगस्त से सभी जिलो में पत्यात्र शुरू की जाएगी तो बतादे 15 अगस्त तक कॉंग्रेस की पत्यात्र चलेगी तो मिशन 2023 में MP कॉंग्रेस अब लगटा जुट्टी वी नज़र आ रही है आपको बता दे कि 9 अगस्त से सभी जिलो में पत्यात्र कॉंग्रेस करती वी नज़र आएगी तो कॉंग्रेस पत्यात्र कारी सांसद पूर्व सांसद विधायक इस पूरी पत्यात्र में शामिल होंगते कॉंग्रेस की ये पत्यात्रा चलेगी तो बता दे प्रदेश और केंज के खिलाफ सड़क पर कॉंग्रेस उत्रेगी तो ये बड़ी खबर भूपाल से पत्यात्र कारी सांसद पूर्व सांसद विधायक इस पूरी पत्यात्रा में शामिल होंगे और 15 अगस्त तक कॉंग्रेस की ये पत्यात्रा चलेगी प्रदेश और केंज के खिलाफ सड़क पर कॉंग्रेस उत्रटी भी नज़र आएगी बता दे किस पूरी पत्यात्रा में कॉंग्रेस पदादिकारी सांसद पूर्व सांसद विधायक इसमें शामिल होंगे बोपाल से मेरी सही होगे मितांशी जोशी हमारे साथ जुल गई है अमितांशी कॉंग्रेस की पद्यात्रा शुरू हो रही है तो क्या कुस तैयारे कॉंग्रेस रफसे कर ली गई है तेकि मैं आपको बतादो कि 9 अगस से लेकर 15 अगस तक कॉंग्रेस यहां पर पद्यात्रा शुरू हो रही है इस यात्रा में आपको बता दू कि तमाम जो कॉंग्रेस के बड़े नेता हैं चाहिए हम कमलात से लेकर दिवीजी सिंग की बात करें सबी इसमें शामिल होने जा रहे हैं खास अगर हम बात करें कि क्या कुछ पीछे इसके वज़े है तो कॉंग्रेस जो है वो केंद सरकार और प्रदेश सरकार की जो नीतियां है उसका विरोध करने के लिए कॉंग्रेस लगतार की चीज कहती है कि जो है महेंगाई पढ़ती जा रही है सिलेंडर महेंगी होते जा रहे महेंगाई से आम आदमी काफी जादा परशान है तो सरकार की जितनी भी नीतियां है सरकार की जो जनता विरोधी नीतियां जो कॉंग्रेस जिनको नाम देती है इ उनके नेत्रित्व में ये जो यात्रा है ये 9 से लेकर 15 अगस तक निकालने वाली है पहले ही तिरंगा यात्रा को लेकर काफी जादा बवाल याँ पर खड़ा हो चुका है लेकिन बीजेपी इस पश्ट कर चुकी है कि 9 से लेकर 15 अगस तक धूम दाम से आज़ादी कमरेत इसे साफ तस्वीर दिखाई देती है कि कॉंग्रेस जो है मिशन 2023 में जुट गई है में तानशी हमारे साथ बने रही आगे भी आपसे खबरों पर लगातार अपडेट हम लेते रहेंगे तो पर जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव में बीजेपी की बल्ले बल्ले हुई है पंचायत चुनाव में सेम चिवराज का जादू चल गया बावन जिले में से 41 सीटों पर बीजेपी ने कबज़ा कर लिया है तो कॉंग्रेस को सिर्फ 10 सीटों पर जीत मिली है बता दे स सीधी जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव पर हाइ कोट का इस्ते भी है तो ये बड़ी खबर है जहां जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव में बीजेपी का डंग का बज़िता हुआ साफत आर पर नजर आया बावन जिलों में से 41 सीटों पर बीजेपी ने कबज़ा कर तो वहीं कॉंग्रेस को सिर्फ दस सीटों पर जीत मिली है तो सीधी जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाफ पर हाई कोट का इस्ते लगा हुआ है तो ये बड़ी खबर जहां जिला अध्यक्ष पंचायतों में बीजेपी को बड़ी जीत मिली है तो बड़ाद 41 जिलों में बीजेपी ने सरकार बना ली कॉंग्रेस को सिर्फ दस सीटों पर जीत मिली है जिला पंचा चुनाफ में कई जिलों में बवाल भी देखा गया तो भोपाल में खेल हो गया और कॉंग्रेस साफ तोर पर भोपाल में खेल होती नज़र आ है तो देकिस तरह से सेम शिर्वास सिंग चोहान प्रदेश अध्यक शिवीर्डी शर्मा को मिठाई खिलाते वे नज़र आ रहे हैं 52 जिलों में से 41 सीटों पर बीजेपी ने कबजा कर लिया है तो वहीं अगर कॉंग्रेस की बात पर तो कॉंग्रेस ने 10 सीटों पर कबजा किया है बोपाल जिला पंचाट अध्यक शिचुनाव में बीजेपी बड़ा उलट फेर करने में कामियाब रही और कॉंग्रेस के मुकाबले कम समर्थक सदस्य होने के बावजूद अपना जिला पंचाट अध्यक्ष बनाने में सपल रही है वहीं जीतर के बीजेपी समर्थित पत्याशी और कॉंग्रेस जिला उपाजक्ष की पत्मी राम कुमर गुर्जर ने सीम से मुलाकाद की और इस दोरान सीम ने न केवल उन्हें जीत की बढ़ाई दी बलकि समर्थकों के साथ जश्न मनाया देखे किस तरह से जो बीजेपी है वो जश्न मनाती भी यज़र आ रही है खबर बुपाल से है जहां जिला पंचायत काराले में हंगामा हुआ कॉंग्रेस कारेकरताओं ने जम कर हंगामा किया है दिग्विजे सिंग ने मंतरी भुपेंद्र सिंग की गाड़ी तक रोक डाली तो जिला पंचायत सदस्य को लेकर मंतरी पहुंचे थे तो में दिग्विजे सिंग ने बीजेपी पर आरोप लगाया है कॉंग्रेस समर्थित सदस्यों को अगवा करने का आरोप लगाया गया तो बीजेपी पर चुनाव में गड़बड़ी का भी आरोप लगाया गया है कॉंग्रेस लगतार सियासी आरोप लगा रही है भुपेंद्र सिंग का बयान भी सामने आया किसी का अफ़रन हुआ तो केस दर्ज कराय कॉंग्रेस दिग्विजे सिंग बे बुनियाद आरोप लगा रहे है तो ये बयान जो है भुपेंद्र सिंग के सामने आया तो बता दें जिला पंचायत काराले में हंगामा देखा गया है और कॉंग्रेस की तरफ से ये हंगामा किया गया तो इसे बीच इस पूरे मामले को लेकर भुपेंद्र सिंग का भी बयान सामने आया है तो बीजेपी पर चुनाव में गड़बड़ी करने का आरोब लगा है कॉंग्रेस सियासी आरोब लगा रही है भुपेंद्र सिंग का बयान भी सामने आया कहा कि किसी का फरण हुआ तो केस दड़्ज कराये कॉंग्रेस ब्लॉक में जन्पत अद्श के चुनाव में वोट वो लोग डाल गए जो अधिकरत नहीं थे और फरजी मेडिकल सेटिवियर पे नो वोट डलवा दिये अभी हमारे पास कबर आई है कि वो लोग भी टेंडर वोट डलवाना चाहते हैं और इसमें हमारी आपत्ती है और हम उंबीत करते हैं जो पीठा सी नदिकारी हमारे है रिटानिक आफसर वो नियम और कानून का पालन करेंगे शिवराज सिंग चौहान के आदेशों का पालन नहीं करेंगे प्रभारी मंत्री के आदेशों का पालन नहीं करेंगे तो उनके परिवार के लोगों से सिकायत कराए ना उनके परिव किसी से तो रिपोर्ट कराएं कि हमारे जदस को पार्टी जंता पार्टी के लोग जवजस्ती उठा कर लेगा तो वहीं सीम शिवराज ने पूर्व सीम दिगविजय सिंग पर हमला बोला है जिला पंचायत भवन के बाहर कॉंग्रिस के प्रदर्शन पर कहा कि दिगविजय सि गया उन्होंने का कि एक पूर्व सीम को ऐसा करना शोभा नहीं देता है मैं उनके इस विवहार की निंदा करता हूँ ये कॉंग्रिस की हार की बोखला हट है तो देखिए से एम शिवरा सिंग जोहां ने पूर्व सीम दिगविजय सिंग पर वार करते हुए कहा कि ये अग्रिस की हार की बोखला हट है ऐसा असोभनी विवहार किसी पूर्व मुक्रमंत्री को सोभा नहीं देता कालन पकड़ रहे हैं पुलिस अफसर के चिला रहे हैं क्लेक्टेट के गैट को धक्का देके तोड़ने की कॉसिस कर रहे हैं अब यह बत्तमी जी है लोगतंत्र में जया और पराजय चलती रहती है एक पुलिस कर्मी का कॉलर पकड़े दिगवजे सिंग का फोटो वारल होने के बाद प्रदेश बीजपी अध्यक्षट वीडी शर्मा ने दिगवजे सिंग पर करारा हमला बोला है और कहा कि दिगवजे सिंग को एक पुलिस कर्मी का कॉलर पकड़ने का अधिकार किस ने दिया यहीं नहीं वीडी शर्मा ने कहा कि एक पूर्व मुख्य मंत्री होने के नाते दिगवजे सिंग से ऐसे आमर्याद आज हमारे देश की रक्षा में लगे प्रदेश की रक्षा में लगे सुरक्षा में लगे हमारे पुलिस के मित्र पर किस प्रकार से गुंडिजम करने का प्रयास हो रहा है मैं आपको दिखाना चाहता हूं यह आज की गटना है यह कानून हाथ में लेने का अधिकार किस ने द करते होंगे मैं तो छात राजी में था मैंने देखा है एक पुलिस के मित्र को एक अधिकारी को किस प्रकार से कॉलर पकड़ करके उस अधिकारी पर गुंडागर्दी करना कमलनाची चुनाव के दोरां धमकी दे रहे थे हम देख लेंगे केक को एक कॉंग्रेस का जो मूल चर वर्दन सिंग ने बीजेपी विधायक रामिश्वर शर्मा की एक तस्वीर ट्वीट की है जिसमें रामिश्वर शर्मा एक महिला जिला पंचायत सदस्य को पकड़कर काराले में ले जाते दिखाई दे रहे हैं जैवर्दन ने ट्वीट में लिखा है कि ये MP की सबसे शर्म तो चली रूख कर लेते हैं बड़ी खबर का जैए MP में फिलहाल भारी बारिश का दौर थम गया है मौनसून एक्टिविटी में बदलाव हुए हैं बता दें कि जिसके चलते सब ही बारिश को लेकर मौसम विभाग ने पूरवा नुमान जारी कर दिया है इन दौर नर्मद पूरम बैतूल गुना में येलो अलट जारी किया गया शिफपुरी मंडला रीवा में बारिश हो सकती है तो वही सागर सिवनी दहमों में हलकी से तेज बारिश की संभावना मौसम विभाग की तरफ से जताए गई है तो मौनसून एक्टिविटी में बदलाव के चलते बा साले उफान पढ़ थे लोगों काफी परिशानियों का सामना करना पढ़ रहा था लेकिन अब बारिश जो है वो थम्ती वी नजर आ रही है ठीके मैं आपको बता दो कि फिलहाल जो जुलाई का बारिश का कोटा है वो यहां पर पूरा हो चुका है और रेनफॉल आक्टिविटी में बदलाव के कारण मद्रिदेश की कई जिलों में जो है बारिश का दौर रुग गया है बारिश के बाद मैं आपको बता दो कि उमस भूसम विभागने बारिश को लेकर राजदानी भोपाल में अलर्ड भी जता आया है कि राजदानी भोपाल में हल्की बारिश हो सकती है उसके लावा मद्यप्रिदेश के अगर हम बात करें तो अनुपूर डिनड़ौरी, उमरिया, कटनी, सिबनी में जो है बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है हालाकि मंडला बालागार्ट में गरच चमक के साथ और भोपाल में गरच चमक के साथ बारिश के आसार है तो भोपाल संबाग की बात करें दौर संबाग की शेडोल संबाग की अगर हम बात करें तो यहां पर थोड़ी बहुत बारिश देखन शुरू होगा दुबारा देखने को मिलेगा तो हाला कि मद्यप्रदेश में फिलाल तेज बारिश के दौर से जो है प्रदेश वासियों को राहत है लेकिन अगस्त में जब दुबारा बारिश का दौर शुरू होगा तो कहीं न कहीं दुबारा परशानी जो है जो छोटे जि को पार कर रहे स्कूली छात्रों को सिक्ष कोंने मौके पर पहुंच कर रुखा गटना दुलारिया गाओं की बताई जा रही है जहां दुलारिया नदी में आई बार से रप्टा डूब गया लेकिन फिर भी कुछ छात्र रप्टे को पार करने की कोशिश कर रहे थे बता दे कि यहां साल 2012 में बड़ा हाथसा हो चुका है और रप्टे को पार कर रहा श्रद्धालों से भरा वाहन पानी में भै गया था जिससे ग्यारा लोगों की मौत हो ग तो चलिए वाक्ते छोटे से ब्रेक का जल्द होंगे हाथ सर्थ तो